नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं आपके साथ वंदना। अजब प्रेम की गजब कहानी तो आपने सुना होगा, लेकिन आज हम आपको अजब यूपी की गजब पुलिस के बारे में बताने जा रहे हैं। जी हां, UP Police कब कौन से नए कारनामे कर दे कुछ कहा नहीं जा सकता और एक ऐसा ही नया कारनामा किया है उत्तर प्रदेश की पुलिस ने, जो कि हम आपको बताएंगे तो आप हैरान हो जाएंगे। जी हां, तो आइए जानते हैं UP Police के नए कारनामे की कहानी News4Nation की जुबानी। उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले में लिसारी गेट पुलिस का एक खेल उजागर हुआ है और इसमें बड़ी लापरवाही सामने आई है। पुलिस ने एक मामले में नेत्रहीन को ही गवाह बना दिया, जबकि ये मामला हमले और अपहरण का है। वहीं पुलिस ने अंधे को चश्मदीद गवाह बनाकर उसका बयान दर्ज करवाया है। फिलहाल आरोपी पक्ष ने आपत्ति जताते हुए अधिकारियों से शिकायत की तो ये मामला सामने आया और इसके बाद पुलिस की किरकिरी हो रही है। असल में राज्य की पुलिस सुधरने का नाम नहीं ले रही और पुलिस की कार्यप्रणाली को लेकर विपक्षी दल सरकार पर निशाना साध रहे हैं, जबकि पुलिस के मुखिया ही पुलिस कर्मियों को हिदायत दे चुके हैं। जी हां, मेरठ में सामने आए इस मामले के कारण पुलिस की बहुत ज़्यादा किरकिरी उड़ रही है। जानकारी के मुताबिक श्यामनगर निवासी मीट कारोबारी हाजी आसम मोहम्मद ने पुलिस की लापरवाही की शिकायत की और उसने बताया कि उसके रिश्तेदार हाजी अंसार और अनवर मीट कारोबार के बहाने साढ़े पाँच करोड़ रुपए लिए थे और जब काम नहीं हुआ और उन्होंने पैसे मांगे तो उन पर हमले और अपहरण का मामला दर्ज कर दिया गया। इस मामले में पुलिस ने एक नेत्रहीन को गवाह बनाया और उसका बयान लेकर उसे फंसा दिया है। मेरठ के रहने वाले आस मोहम्मद के मुताबिक 26 नवंबर की शाम हाजी अनवर ने उसे पैसे के लिए बुलाया और उन पर जानलेवा हमला करने और अपहरण करने के प्रयास का आरोप लगाया और इसको लेकर पुलिस में शिकायत दर्ज कराई है। और पुलिस ने मामला दर्ज करते हुए हाजी आस मोहम्मद समेत तीन को नामजद किया। पुलिस ने इस मामले में चश्मदीद गवाह के तौर पर अब्बास को आगे किया और उसकी गवाही दर्ज की, जबकि अब्बास नेत्रहीन है। वहीं पीड़ित ने अब्बास की वीडियो रिकॉर्डिंग और उसके नेत्रहीन का सर्टिफिकेट पुलिस अधिकारियों को दिया है। तो ये थे अजब UP Police की गजब कहानी जो भी हम आपको बता रहे थे। बता दें ये पहली बार नहीं हुआ है, इसके पहले भी UP Police कई कारनामे कर चुकी है। कभी अपराधियों का इनकाउंटर अचानक से UP Police के द्वारा कर दिया जाता है, तो कभी झूठे आरोपों में लोगों को गिरफ्तार कर लिया जाता है। और अब ये नया कारनामा UP Police का सामने आया है। बता दें कि इस पूरे मामले की जाँच की जा रही है और जल्द से जल्द इस जांच के बाद उत्तर प्रदेश पुलिस पर कार्रवाई किया जाएगा। तो फिलहाल के लिए इतना ही, देखते रहे News4Nation. धन्यवाद।